Hello friends, welcome to A one tutor. दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे Marwari College ranchi के इंटरमीडिएट सेक्शन के एडमिशन के बारे में। दोस्तों, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं, मैंने इसका जो ऑफिशियल वेबसाइट है इसको ओपन करके रखा है। अब यहाँ पे देख सकते हैं तेईस तारीख आज है, अभी कुछ देर पहले जो है आपके एडमिशन के रिगार्डिंग में एक इन्फॉर्मेशन जारी की गई है, उसको हम लोग देखते हैं। ठीक है, यहाँ देख सकते हैं अर्जेंट एलेवेंथ एडमिशन नोटिस क्या जारी किया गया, ये हम लोग देखते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो यहाँ देख सकते हैं मैंने डाउनलोड करके रखा है। हालांकि आपको कैसे डाउनलोड करना है इस पर आप क्लिक करोगे, जैसे कि चलो मैं क्लिक कर तो देख सकते हो ये डाउनलोड हो गया है। वन सेकेंड, तो यहाँ देख सकते हैं अर्जेंट एडमिशन नोटिस जारी किया गया है। दोस्तों, इसको मैं आपको शॉर्ट में बता देता हूँ क्या लिखा गया है। दोस्तों, सीधा सा लिखा गया है कि जो प्रेजेंट पेंडेमिक कोविड नाइन्टीन का जो सिचुएशन है और आपको जो बताया गया था कि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का आपको टाइम दिया गया था, साथ ही टाइम के साथ डेट भी दिया गया था कि इस डेट में आपको, इस टाइम में आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए कॉलेज में आना होगा एलेवेंथ का एडमिशन के लिए। ठीक है, तो इसको चेंज किया गया है, इस गाइडलाइन को पूरी तरह से चेंज कर दिया गया। अब जो आपका एडमिशन होगा वह ऑनलाइन होगा, ऑनलाइन आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, ऑनलाइन आपका एडमिशन पेमेंट भी ऑनलाइन ही होगा। तो सारा प्रोसेस हम लोग इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं। आप लोग वीडियो को बिल्कुल भी स्किप नहीं करिएगा, नहीं तो आपको बहुत ज़्यादा ही प्रॉब्लम होगा एडमिशन के रिगार्डिंग में। ठीक है, तो यहाँ देख सकते हैं इस पीडीएफ में सारा इन्फॉर्मेशन है, हम लोग देखेंगे। यहाँ देख सकते हैं फ्रेंड्स, दिया गया है for first provisional selection list, online provisional admission will start from form is twenty six August. तो आपका जो ऑनलाइन एडमिशन अब स्टार्ट होगा वह छब्बीस अगस्त से स्टार्ट होगा। ठीक है फ्रेंड, अब देखिए एक नंबर में क्या कहा गया है, सीधा सा कहा गया है दोस्तों कि आपका जो provisional admission for class eleven will be purely on the basis of admission list published by the college admission committee on the college website. तो आपका फर्स्ट सिलेक्शन लिस्ट में जो कॉलेज के द्वारा प्रोविजनल लिस्ट जारी किया गया है उसमें आपका नाम है तभी आपका एडमिशन होगा। ठीक है, अब दूसरा में ये कहा गया है कि provisional admission will be online, और दोस्तों आपका जो एडमिशन होगा वह ऑनलाइन होगा, पेमेंट भी आपका ऑनलाइन ही होगा ऑफिशियल वेबसाइट से। तीन नंबर में कहा गया है दोस्तों कि आपका एलेवेंथ का जो एडमिशन होगा वह छब्बीस अगस्त से आठ सितंबर तक आपका होगा फर्स्ट एडमिशन लिस्ट के अनुसार। चार नंबर में दोस्तों कहा गया है कि स्टूडेंट को ओरिजिनल सर्टिफिकेट रखना होगा, जैसे कि which he has uploaded on the college website while filling up online admission form for the eleventh along with the original school leaving certificate, character character certificate and migration certificate. ठीक है, पांचवा में दोस्तों ये कहा गया है कि कोविड नाइन्टीन का सिचुएशन जो है नॉर्मल होगा और जब आपका कॉलेज शुरू होगा तो जो जो भी सारे आप डॉक्यूमेंट ऑनलाइन आप अपलोड करोगे तो वो फिजिकली आपको कॉलेज में वेरिफिकेशन के लिए मांगा जाएगा जब आपका कॉलेज खुल जाएगा तो। ठीक है, तो अगर छः नंबर में कहा गया अगर किसी भी तरह का फोर्जरी या मतलब कि गलत आप डॉक्यूमेंट मतलब अपलोड करते हो तो आपका जो एडमिशन है यानी कि आपका जो नाम आ, मतलब एडमिशन हो गया तो आपको डिसक्वालीफाई कर दिया जाएगा। अब इसके रिगार्डिंग देख सकते हैं यहाँ पे for boys section girls section का जो इंक्वायरी नंबर है यहाँ पे दे दिया गया है, चाहो तो आप कॉल करके पूछ सकते हो। अब आपका जो डेट है देख सकते हैं आठ सितंबर तक आपका ऑनलाइन एडमिशन होगा। तो ये अभी छोटा सा अपडेट आया, इसको कॉलेज अभी अपडेट करेगी, इसके ऑफिशियल वेबसाइट पे अभी इतना ही कुछ दिया गया है। ये जैसे ही आगे का अपडेट आएगा दोस्तों मैं आपको बताता रहूँगा, ठीक है। तो ये अपडेट पसंद आया हो तो इस वीडियो को ज़रूर से ज़रूर लाइक करिएगा, ओके।